Hi guys, welcome to question bank craft. आज की वीडियो में हम करने वाले हैं होली की कमाल की डेकोरेशन और आज की सजावट का थीम है kanhaji संग गोपियों की वृंदावन होली। वृंदावन का एक बहुत ही प्यारा सा सीन हम क्रिएट करेंगे, तो आज की इस कमाल की वीडियो को लास्ट तक देखना तो बनता है। तो ये देखिए गाइस, kanhaji के साथ होली खेलने के लिए मैं इतनी ज़्यादा एक्साइटेड थी कि मैंने बहुत सारे कलर्स यहाँ पर मंगवा लिए हैं। आप लोगों की होली की तैयारी कैसी चल रही है कमेंट करके बताइएगा। तो ये वो स्पेस है जहाँ पर हमें डेकोरेशन करनी है। और नेक्स्ट गाइज, ये बहुत ही प्यारा सा बैकड्रॉप है जो मैंने आपको लास्ट ईयर बनाना सिखाया था। इसे वॉल पर हमने ट्रांसपेरेंट टेप से स्टिक कर दिया है। और ये इस टाइप की दो वॉल हैंगिंग्स और हैं जो मैंने आपको होली सीरीज में इस साल बनाने सिखाए थे, ये मटकी वाला और वो पेंटिंग वाला। इनको भी इस बैकड्रॉप के दोनों साइड्स पर हमने यहाँ पर लगा दिया है। काफ़ी ज़्यादा सुंदर वॉल की डेकोरेशन तो हमारी यहाँ पर कंप्लीट होती है। और अब इसके बाद गाइस, मैंने ब्लैक सीमेंट और बजरी का यूज़ करके कुछ पत्थर तैयार किए थे, जिनसे वृंदावन होली का जो होली खेलने का मैदान है उसकी मैंने यहाँ पर बाउंड्री बना दी है। और वाइट सीमेंट से भी मैंने आपको पत्थर बनाने सिखाए हैं, उसका तो वीडियो भी मेरे चैनल पर अपलोडेड है। आगे की साइड से मैंने थोड़ी सी स्पेस लीव की है ताकि मैदान में आने जाने का रास्ता बना रहे। और अब यहाँ पर मैंने जो होली कलर्स परचेज किए थे उसमें मुझे एक मिट्टी के शेड का भी कलर मिल गया था, तो मैंने सोचा मैदान के बेस में हम इसका यूज़ कर लेंगे। बट इन केस आपके पास ऐसा कलर नहीं हो तो आप डायरेक्टली मिट्टी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसे पूरे के पूरे में हमें ऐसे करके स्प्रिंकल कर देना है एकदम प्रॉपरली। गाइज, इसमें जो ये पत्थर की बाउंड्री होगी ना, ये आपको अपने अकॉर्डिंग बनानी है। जैसे जो स्पेस, जितनी स्पेस आपको सही लग रही है बनाने के लिए, उस स्पेस में आप अपने हिसाब से इसकी बाउंड्री तैयार कर लीजिए। लाइक इसकी लेंथ या विड्थ आपको कितनी रखनी है। और जो आपने पत्थरों की एक प्रॉपर बाउंड्री बनाई होगी उसमें जगह जगह पे या फिर आप फोम फ्लावर्स या फिर आप पॉम पॉम्स, दोनों में से कोई भी चीज़ लगा दीजिएगा ताकि और कलरफुल लगे। ये झोंपड़ी मैंने आपको कुछ टाइम पहले ही बनानी सिखाई थी, इसके ट्यूटोरियल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। इसको भी मैंने एक साइड पर लगा दिया है। और अब हम अपने मैदान पर काम करना शुरू करेंगे। सबसे पहले ये हमने डॉल को गणेश जी के स्वरूप में तैयार किया था। इसका वीडियो मेरे second channel easy day to day life पर अपलोडेड है, उसके लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा आपको, वहां से आप ये गणेश जी बनाना सीख सकते हैं। और ये हमने बाल हनुमान जी भी बनाने सिखाए थे कुछ समय पहले, तो मैं इनको भी यहाँ पर मैदान में बिठा रही हूँ। साथ में ये डिस्पोजल कप की छोटी सी झोंपड़ी है जिसको एक तरफ मैंने लगा दिया है। ये हमारा मोर है जो हमने एल्यूमिनियम फॉइल, ग्लिटर शीट इन सब का इस्तेमाल करके बनाया था। और अब गाइस सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, ये जो तीनों आप देख रहे हैं ना ट्रे और गमले, ये हमने खुद ही सीमेंट और बजरी का इस्तेमाल करके बनाए हैं।
और मैंने इनको कैसे बनाना है ये सब कुछ easy day to day life पर सिखाया हुआ है। और इनके ऊपर पेंटिंग का वर्क भी ऑब्वियसली हमने ही किया है। काफ़ी ज़्यादा सुंदर है और मैंने न्यू न्यू डिज़ाइन जिसमें ऐड किए हैं, तो इनको भी मैं होली के यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ सजावट के तौर पे। इनकी ट्यूटोरियल के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा गाइज, आप ज़रूर इसे बनाना सीखिएगा। और अब होली का रंग डालने के लिए और भी अलग अलग चीज़ें, तो मेरे पास ये प्लास्टिक का बाउल था जिसको मैंने डेकोरेट किया है। साथ में kanhaji की सजावट करें और मटकियाँ ना यूज़ करें ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो मटकियों को भी बहुत ही कलरफुल हमने आपको सजाना सिखाया है अपनी बहुत पहले की वीडियोस में। मटकी डेकोरेशन की काफ़ी सारी वीडियोस हमारे चैनल पर अवेलेबल है, अलग अलग डिज़ाइंस में, अलग अलग पैटर्न में। तो ये सारी गोटा से, कुछ पेंटिंग से, कुछ बॉल चेन वगैरह से अलग अलग तरीके से हमने सजाए हैं। कुछ मेरे पास नए दिए रखे हुए थे, उनको भी हमने डेकोरेट कर दिया, लाइक कलर डाल के इनको भी रख देंगे तो बहुत अच्छे लगेंगे। ये मेरे पास एक थोड़ा अलग सी शेप में कुल्लड़ था, उसका भी मैंने यूज़ कर लिया। ये एक मिट्टी का इस तरीके का आता है, चार शेल्फ का, बहुत ही प्यारा लगता है। इसको भी पूरा हमने यहाँ पर अपना एक अलग ही आर्ट फॉर्म यूज़ करके डेकोरेट किया है। और अब कलर की थालियाँ रखने के लिए कार्डबोर्ड से हमने इस टाइप की टेबल्स बनाई हैं, ये नीचे रोल वगैरह लगा के। ये मैंने ब्लैक बेस के साथ बनाई है, बहुत ही सुंदर। और जो नॉर्मल बॉटल के कैप्स होते हैं ना, उन्हीं को हम थाली के तौर पे यहाँ पर यूज़ कर लेंगे। काफ़ी ज़्यादा सुंदर सुंदर ये हमारे पास आइडियाज़ हैं गाइस। तो मैंने ओवरऑल आपको सारी चीज़ें दिखा दी। अब इनके अंदर हमें कलर फिल करना है, तो जस्ट ऐसे करके बहुत ही ईजीली आप कलर यहाँ पर फिल कर सकते हैं। मैंने बाकी जो भी मटकियाँ वगैरह थी, जो भी थालियाँ थी, टेबल के ऊपर सब कुछ अरेंज कर दिया है। ये देखिए, सबसे पहले गणेश जी और हनुमान जी के पास एक टेबल लगाई है, इसमें हमने कलर डाल दिया है। यहाँ पर ये जो सीमेंट वाला था, इसमें भी हमने कलर डाला है। ये पूरा हमने थाली वगैरह, सीमेंट के बर्तन जो बनाए थे, मटकियाँ जो थी, सब में हमने अलग अलग कलर्स को डालकर डेकोरेट कर दिया है। ये वाला जो है किंगफिशर ब्लू कलर है, मुझे बहुत पसंद आया ये। Light green, orange, sky blue, pink, बहुत ही प्यारे प्यारे कलर्स हैं। यहाँ पर साथ में हमने झोंपड़ी के पास एक फ्लावर पॉट भी लगाया है, पूरा हैंडमेड है। और अलग अलग हमारी जो मटकियाँ वगैरह थी, जो थालियाँ थी, उनमें हमने कलर डाल के रखा है। साथ में गाइस ये बर्ड का बहुत ही क्यूट सा शो पीस है। और अब kanhaji होली खेलेंगे तो पानी की तो हमें व्यवस्था करनी ही है। तो यहाँ पे मैं आपको ये बकेट पिचकारी भी दिखा देती हूँ जिससे हमारे kanhaji होली खेलेंगे। तो ये एक बकेट और है मेरे पास गाइस, जो मैंने लास्ट ईयर आपको बनानी सिखाई थी, इसका भी मैं यहाँ पर यूज़ करूँगी। तो अब इन सब के अंदर यहाँ पर हमने पानी डालना शुरू कर दिया है। एक एक करके सब में हम पानी डाल देंगे और उसके बाद जो हमारे होली के कलर्स है वो हम इनके अंदर घोल देंगे, थोड़े थोड़े मिक्स कर देंगे ताकि पानी भी दिखने में बहुत ही सुंदर लगे। तो अब यहाँ पर ये कुल्हड़ वगैरह में भी हम डाल देते हैं। पानी का लुक भी बहुत कलरफुल आएगा अगर आप इसमें कलर वगैरह ऐड करेंगे तो।
तो ये मैं सब में अच्छे से एकदम प्रॉपरली पानी डाल देती हूँ। और इन सबको भी हम मैदान में अरेंज कर देंगे। अब गाइस एक और यहाँ पर स्पेशल सी चीज़, मैंने आपको दो तीन टब बनाने सिखाए थे kanhaji के लिए काफ़ी बड़े साइज़ में। तो एक टब को हमने मैदान के बाहर रखा है और इसके अंदर मैं कलरफुल फोम फ्लावर्स, थर्माकोल के बॉल्स, साथ में जो कलरफुल पेबल्स होते हैं वो सब डाल रही हूँ। और ये मैंने बाहर की साइड एक डेकोरेटिव पीस की तरह रखा है। तो ओवरऑल गाइज ये देखिए यहाँ पर हमने इसमें पानी डाल के कलर घोल दिया। ये मैंने एक छोटी पिचकारी और थी वो भी उसमें डाल दी है। ये एक और टब जो हमने आपको सिखाया था इसको भी मैदान के बाहर रखा है। इस वाले में भी येलो कलर हमने घोल दिया है, काफ़ी सुंदर लग रहा है ये। और अब गाइस सबसे स्पेशल चीज़, हमने डॉल से राधा कृष्ण के स्वरूप को तैयार किया है। ये देखिए ये है हमारी प्यारी सी राधा रानी, कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही हैं। इनका लहंगा ब्लू और पिंक में हमने रखा है। गाइस राधा कृष्ण को इतने सुंदर स्वरूप में मेरी मम्मी ने सजाया है। ये दोनों कितने प्यारे लग रहे हैं। इनकी ये बंदेज की चुन्नी, ये मोती वगैरह की हमने ज्वेलरी का ऐसा ही अरेंजमेंट किया है जो होली के लिए बेस्ट लगे। साथ में ये है हमारे kanhaji जिन्होंने येलो कलर की धोती पहनी है, पिंक कलर का पटका है, मुकुट भी बहुत ही प्यारा सा है इनका। तो आपको ये दोनों कैसे लगे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मेरी मम्मी ने इनको इस तरीके से सजाया है और इनका फेस मेकअप वगैरह मैंने किया है। तो आप लोग भी इस तरीके से डॉल को राधा कृष्ण के स्वरूप में तैयार कर सकते हैं। हमने इनको यहाँ पर मैदान में खड़ा कर दिया है। अब नेक्स्ट यहाँ पर हमने छोटी छोटी डॉल्स का इस्तेमाल करके ग्वाले बनाए हैं, क्योंकि हम kanhaji जो छोटे से kanhaji होंगे वो अपने मित्रों के साथ खेल रहे हैं, वैसा भी एक सीन क्रिएट करने का सोचा है, तो उसके लिए मैंने ग्वाले बनाए हैं। और यहाँ पर राधा कृष्ण के आसपास मैंने जो आपको घर के सामान से बहुत ही सुंदर सी gopiyan बनानी सिखाई थी उनको हमने लगा दिया है। और ये हमारे मैदान पे चार चांद लग गए हैं, कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। और ये है छोटे से kanhaji अपने सभी मित्रों के साथ होली खेल रहे हैं। ये kanhaji बांसुरी बजा रहे हैं और उनके आसपास बहुत सारी गायें हैं। और ये हमने एक बोर्ड तैयार किया है वृंदावन की होली। यहाँ पर मैंने इसको खुद लिखा है वृंदावन की होली। साथ में दो एल्यूमिनियम फॉइल के रोल को डिस्पोजल कप में सेट किया है। ये पत्थरों से हमने वॉकिंग पाथ बना दिया है। और यहाँ पर kanhaji अपनी गोपियों के साथ, राधा जी के साथ होली खेल रहे हैं। साथ में ये हमने kanhaji के लिए ठंडाई की भी व्यवस्था की है, साथ में मिश्री, बादाम, ये सब कुछ है। और ये है गाइस हमारी कंप्लीट डेकोरेशन का लुक। मैंने आपको विदाउट इंजेक्शन पिचकारी बनानी सिखाई थी जो हमने गणेश जी के पास रख दी है। काफ़ी ज़्यादा सुंदर है पूरा सीन, बहुत ही प्यारा सा लग रहा है। I hope आज का ये कलरफुल सा वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आया होगा। आप सभी को भी होली के इस रंग बिरंगे त्योहार की बहुत सारी शुभकामनाएं। Wish you a very happy Holi in advance. और आप सब भी अपने kanhaji के लिए सजावट करिए, उनके साथ बहुत ही प्यार से, बहुत ही मस्ती से होली सेलिब्रेट करिए।
सो गाइस, कैसी लगी आपको हमारी ये वृंदावन होली की पूरी की पूरी सजावट? kanhaji अपनी राधा रानी और गोपियों के साथ होली खेल रहे हैं। कैसा लगा ये पूरा का पूरा थीम कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मुझे पूरी उम्मीद है आपको आज का वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। तो अगर आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा, हमारी मेहनत पसंद आई, तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें विद द नोटिफिकेशन बेल। तो अब मैं मिलूंगी आपसे अपने अगले वीडियो में इसी तरीके के अमेजिंग आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए bye, take care, Hare Krishna, Radhe Radhe and wish you very happy Holi again. THANKS FOR WATCHING, bye.